योगी सरकार में लगातार समाज के बीच में एक ऐसा माहौल बन रहा है जिससे न सिर्फ जातिकत समीकरणों को फिर से बढ़ावा मिल रहा है बलकि अपनी अपनी तरह से जो छेत्रिय राजनीति करने वाली प्रमुक पार्टियां है वो भी इस पूरे घटना क्रम में बढ़ राजुदास महन जो अयोध्या के हैं उनके बीच में जड़त हुई उसके बाद पार्टि की तरफ से आपकी पार्टि की तरफ से पोस्टर आ गए जिसमें आपने चौपाईयों का मतलब समझाने का प्रयास किया है इसकी आवशक्तिया क्यों पड़ी क्या ये समझें कि में हाथ धुल दें के हम वहति गांगा में हात धुल देहें कि साल पहले की देख ऑख पांक सु साल पहले की जो बिवस्थां थी उन वेवस्थाओं को जो लोगों nella MICHAEL ने को द्वारा सवाल कि यह भगार मर्यादा के माने जाते हैं आयोध्या से बनबास की तरफ गय थे तो उसमें उनके साथ को छक्ति्र वांजा नहीं गया था को ब्रह्मवन राजा नहीं गया उनके साथ ही किषदेर एदली तादिवासी कमजोर यही साहथ नहीं नहीं देख वह हुआ इंहां ने पर substitute autote तो शिख्षा कि स्रण में ले जाने के लिए भागवान बुद्धि ने भी संगर्श किया वागासाब वंबेटकर ने भी कहा सिक्षित बनों संगतितरों तरह संगर्श करो आगे पढ़ो उन्होंने भी सिख्षा को आगे बढ़ाने की बात किया महाराजा की चौपाई में भी जो जिक्राया है ताड़ना का वो सिख्छा से ही चोड़ा गया है लेकिन जो लोग रामचरित मानस को नहीं पड़े हैं वो इस तरह के सवाल करा करें उसके पीछे राजनैतिक साजिस अवस्री अखिलेस ज्याद जू साजिस में खड़े और उन्हीं के द कोई नहीं बनाया 6,743 जातियों में बाड़ दिया कौन बाड़ दिया आज तक पता नहीं चल पाया किसने बाटा लेकिन चाहे लोहिया जी हो चाहे डाक्टर अमवेटकर हमें सल से जाती के खिलाब थे जाती दोड़ों समाज जोड़ों तो समाज में जो जातिगत भावना से लोगों को उच नीच नफरत दिखाई जाती है उससे निजात पाने के लिए समाज को सिख्षित होना जरूरी है इसी लिए 18 अगस 2015 को इलहाबाद हाई कोट ने एक आदेश दिया था राज्य सरकार को ततकाली मुकमंत्रेश्री अकलेश यादवजिति उन्होंने समाज को समझना है तो हमें सिख्षा को लेना हो जरूरी इसी लिए हमारे लोगों ने ये संदेश दिया है कि समाज को सिख्षित करने के लिए बोलने की जरूरत है समाज में एक समान अनिवारा और फिरी सिख्षा दिलाने की जरूरत है अमीर और गरीब को एक साथ पढ़ा जिस तरीके से हुई है उसके पास सरकार ये तो कह रही है कि हम कारवाई करेंगे मेजिस्टेट, साइटी की जहाँ बिठा दी गई है वगएरा वगएरा लेकिन आपको लगता है कि जिस तरीके से सरकार का रुख है या जो अधिकारी है वो इसको अंजाम तर पहुंचने दें अगर आप ऐसा नहीं कर रहे हैं तो सबसे बड़े दोसी आप कहला जारे हैं जो बुल्डुजल लेके जा रहे हैं सरकार का निजडेश है कि कि किसी भी गईरीब का मकान नहीं किराएना चाहिए और कोई दबंग अगर किसी गईरीब का जब जामिल क्या आए तो उसको छोर लेकिन कुछ अधिकारी करमचारी आज भी इस प्रवित्ति के हैं कि वो गरीबों की बात सुनने को तयार नहीं है उसी का एक नजीर है कि कानपूर की घटना हुई है इसमें तो डियम के उपर कारवाई होनी चाहिए लेकिन अभी तक कोई कारवाई नहीं क्योंकि जिम्मेदा अगर उनको बार-बार सूचना दे रहा है उसके अगर वो करवाई नहीं कर रहे हैं तो इसके सबसे बड़े दोसी डियम वहां के हैं और वहां के लेकिन सवाल है यह जाले घटना नहीं है यह उत्तर प्रदेश के हरकाओं की घटना जो आवादी की जमीन पवसा है बंजर क आपको क्या लगता है कि मुख्यमंत्री को अधिकारी बर्गला रहे हैं या फिर सरकार का कोई इकबाल ही नहीं अधिकारियों के इस तरपर देखे कुछ अधिकारी ऐसे जो मानने को तयार है वो सोच रहे हैं कि हम कुछ भी करेंगे हमारे पर कारवाई होगी है लेकिन आग तो मचली पर कारवाई हो जाती है बड़ी मचली छोड़ दिया जाता इसी से उनका मनुबल बढ़ जाता एक राजनेतिक सवाल फिर से उभर रहा है चुकि छेतरी पार्टियों का जिस तरीके से दबदबा है आम तोर पर और जातिकत राजमीती को फिर से उभारा जा रहा ह उसमें ब्रामणों का ये कहना है कि एक पार्टी है जिसके लोग मानस की प्रतियां जला रहे हैं दूसरी पार्टी है जो सत्ता में है वहां कानकूर जैसी घटनाए हो जाती है तो क्या पंडित अपने आपको बिल्कुल बेसहारा समझे कोई बेसहारा नहीं है सरकार जिम्मधार सब के लिए जो उत्तार प्रदेश की 24 करोण 30 करोण जनता है सरकार सब के लिए लेकिन जो लोग इसार की प्रतियां जला रहे हैं वह लोग संब्हार को नहीं मान रहे है उसल कर करना चाहिए कर ले कभी वो कुरान की कोई एक प्रतिजला के दिखा दे बाइवील पर प्रतिजला के दिखा दे अवकात में आ जाएंगे दस मिनट उत्तर देश की धर्ति को नहीं रफाए क्योंकि यहां हमारे धर्म में सनातन संस्कृति में मानवता बहुत बड़ा है यहां बड़ी बात है कि जो अरुन राजभर जी ने कही है चमावडन के चाहिए छोटन को उत्पात इस तरीके की बात अपने आखावत के रूप में कही गई है लेकिन यह बात जो अरुन राजभर जी ने कही है यह बात मानस की प्रतियां जलाने वालों के लिए कही है कहीं ऐसा लखना हो कि न्यूज इंडिया पर चली इस खबर को वो अधिकारी और मुख्यमंत्री सुन ले और कानपूर की घटना कहीं दभी छिपी नजर आए। लिहाजा सही जगह पर सही बात बोली जाए वो भी सरकार की ही जिम्मेदारी है और कुछ मसले ऐसे होते हैं जिसमें सरकार खासतोर से मुख्यमंत्री को ही आगे आना होगा। हरी राम के साथ शेखत रवेदी न्यूज इंडिया लखना हो।